Good morning student, this is your 11th class chemistry और we were discussing electronic configuration uh, lesson number two atomic structure जो है और उसमें क्या है आपका Electronic configuration. लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था क्वांटम नंबर्स, क्या थे एन एल एम और एस। ये आया कहाँ से? बोहर एटॉमिक मॉडल से। बोहर एटॉमिक मॉडल में क्या बताया गया कि सेंटर में न्यूक्लियस है जिसके चारों तरफ क्या है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं और हर एक शेल जो मेन शेल जिसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे हैं that is called K, L, M और एन, और इस उसी में के बेस पे आपके क्वांटम नंबर्स हैं। एन जो कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है जिसके क्या पता लगता है कौन सी मेन शेल है हमारी जिसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है अराउंड the nucleus. Next है एल, एजीमुथल क्वांटम नंबर जो बताता है एस पी सब शेल कौन सी है, एम मैग्नेटिक क्वांटम नंबर और एस क्या है, स्पिन क्वांटम नंबर्स। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पर Electronic configuration डिस्क्राइब करनी है तो हम हमें क्या डिस्कस करना होगा, सब शेल। कौन सी सब शेल थी सबसे पहले देखिए एस पी डी और एफ, ये हर एक शेल में है, यानी कि के में भी एस पी डी एफ है, एल में भी एस पी डी एफ है, एन में भी, एम में भी एस पी डी एफ है, ठीक है। एस पी डी एफ क्या है, सब शेल्स हैं जो कहाँ से आई, एजीमुथल क्वांटम नंबर से। एल जो है हमारा, एल की वैल्यू ज़ीरो होती है एस में, पी में वन, डी में टू और एफ में क्या होती है, थ्री होती है। और ये ये क्या है, वन थ्री फाइव, ये है number of orbitals. Number of orbitals की एक सेल में कितने नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स होंगे जिनमें इलेक्ट्रॉन फिल होंगे। तो कैसे पता लगता है, वो टू एल प्लस वन के फार्मूला से पता लगता है। Two L plus one, S में वन आएगा, पी में थ्री, डी में फाइव और एफ में सेवन, यानी कि एस पी और डी एफ ये आपके सब शेल्स हैं और ये इनके ऑर्बिटल्स हैं। तो ये अलग अलग एक्सिस पे होते हैं, वो आगे हम इनकी शेप जब मैंने बताई थी आपको। पी में क्या होता है, पी एक्स वाई और जेड तीनों एक्सिस पे होते हैं। डी में फाइव ऑर्बिटल है, फाइव शेप होती है इनकी। एफ में सेवन ऑर्बिटल्स होते हैं जिनकी शेप बहुत कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लेक्स शेप है जो आपकी ट्वेल्थ में इलेवेंथ में तो नहीं है, ठीक है। तो इनकी पी की शेप कैसी होती है, डम्बल शेप, और डी की शेप कैसी होती है, डबल डम्बल शेप।